नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी और अहम खबर के साथ। दिल्ली से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बताएं, जहां पर जी एस टी काउंसिल की आज सुबह ग्यारह बजे एक अहम बैठक होने वाली है। बड़ी और अहम खबर इस वक्त की दिल्ली से, जहां आज काउंसिल की एक अहम बैठक सुबह ग्यारह बजे होने जा रही है, जहां कोविड संबंधी सामानों पर रियायत हो सकती है। इस बैठक में कोरोना से संबंधित जो उपकरण है उनकी जी एस टी पर जो है बड़ा फैसला आ सकता है, रियायत दी जा सकती है। सामानों पर जी एस टी से रियायत की घोषणा होने के पूरे आसार। कोविड नाइनटीन से संबंधित जरूरी सामान को लेकर ये बैठक की जा रही है। साथ ही ब्लैक फंगस की दवा पर भी कर कटौती पर विचार किया जा सकता है। राज्य सरकारों के वरिष्ठ अधिकारी इस बैठक में शामिल होंगे, तो वहीं वित्त मंत्री राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर भी बैठक का हिस्सा बनेंगे। बड़ी और अहम खबर इस वक्त की दिल्ली से आपको बता रहे हैं, जहां पर एक अहम बैठक आज होने वाली है जिसमें कई दिग्गज शामिल होंगे, तो वहीं राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर भी इस बैठक में शामिल होंगे। और जी एस टी काउंसिल की ये अहम बैठक बताई जा रही है, जहां पर कोरोना संक्रमण के इलाज के लिए जो उपकरण और जो दवाइयां हैं और जितने भी कोरोना से जुड़े सामान हैं उन पर जी एस टी को लेकर एक बड़ा फैसला यहां पर आ सकता है। विचार किया जा रहा है कर कटौती को लेकर, जिसके लिए ये लिहाजा बैठक काफी अहम बताई जा रही है। कोरोना नाइनटीन जो है उससे जितने भी उपकरण संबंधित उपकरण हैं उन सभी पर जी एस टी कटौती को लेकर अहम फैसला आ सकता है। साथ ही ब्लैक फंगस की दवा पर भी कर कटौती पर विचार किया जा सकता है। बड़ी और अहम खबर इस वक्त की दिल्ली से ग्यारह बजे होने जा रही है। दिल्ली में एक अहम बैठक जहां पर जी एस टी को लेकर बड़ा फैसला आ सकता है। बैठक में वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर भी शामिल होंगे। और इसी बीच गाजियाबाद से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बताएं, गाजियाबाद में LOCKDOWN में सरकारी स्कूलों में हुई चोरी, कहीं दीवार काटकर तो कहीं ताला तोड़कर चोरी की वारदात को दिया गया अंजाम। जिले के तीस सरकारी स्कूलों में लाखों की चोरी की वारदात सामने आई है, जहां स्कूल में लगे पंखे और स्कूल में बजने वाले घंटे ले उड़े चोर। बता दें, बर्तन तक की चोरी कर ली गई है स्कूल से, बिजली के तार और गैस सिलेंडर की भी चोरी की गई है।
बी एस ए के आदेश पर शिक्षक ने दर्ज कराया केस। बड़ी और अहम खबर इस वक्त की आपको बता दें, कोरोना काल में स्कूल बंद हैं काफी समय से और ऐसे में स्कूलों में चोरी की वारदात का ये मामला सामने आया है, जहां पर कई स्कूलों में, गाजियाबाद के कई स्कूलों में LOCKDOWN के दौरान सरकारी स्कूलों में चोरी की गई है। चोरी की वारदात ही सामने आई है, जहां पर आपको बताएं कहीं दीवार काटकर तो कहीं ताला तोड़कर चोरी की वारदात को बदमाशों ने अंजाम दिया है। तो वहीं जिले के तीस सरकारी स्कूलों में लाखों की चोरी अब तक की जा चुकी है। बता दें जो स्कूल है उनमें मौजूदा पंखे और स्कूल में बचने वाले घंटे तक को चोर उड़ा कर ले गए हैं। साथ ही स्कूल में जो बर्तन, बिजली के तार और गैस सिलेंडर जो रखे हुए थे उन्हें भी चोरी कर लिया गया है। इसके साथ ही बी एस ए ने इस पूरे मामले में संज्ञान लिया है और इसके साथ ही बी एस ए के आदेश पर शिक्षकों ने चोरी की इस वारदात के खुलासा किया है और पुलिस में इस पूरे मामले की शिकायत दर्ज करा दी गई है। फिलहाल पुलिस ने इस पूरे मामले को दर्ज करते हुए कार्रवाई शुरू कर दी है। गाजियाबाद से इस वक्त की बड़ी और अहम खबर आपको बता रहे हैं, जो गाजियाबाद के तीस सरकारी स्कूलों में चोरी की वारदात सामने आई है।